हमारे देश में आज़ादी के बाद लंबा वक्त रहा जब माना जाता था कि उत्तर भारत देश का नेतृत्व कर रहा है। आइडियोलॉजिकल, पॉलिटिकल, इंटेलेक्चुअल हर क्षेत्र में उत्तर का काफी बोलबाला था, खासकर राजनीतिक और वैचारिक क्षेत्र में। लोग कहते थे कि उत्तर प्रदेश लीड कर रहा है देश को। क्यों? क्योंकि देश के जितने टॉप लीडर्स थे, आई मीन प्रधानमंत्री नेहरू, शास्त्री बने, फिर इंदिरा गांधी जी आई, सब उत्तर के और वो भी उत्तर प्रदेश के। तो समझा जाता था कि लीड जो कर रहा है उत्तर प्रदेश, वो पूरे देश को एक तरह से रास्ता दिखा रहा है। एक दौर ऐसा आया जब देश का पिछड़ा राज्य होने के बावजूद आइडियोलॉजिकली पॉलिटिकली कहा जाने लगा कि Bihar shows the way, Bihar रास्ता दिखा रहा है। और आपातकाल के दौरान चूंकि वहां पर एक जबरदस्त आंदोलन हुआ, हालांकि आंदोलन गुजरात में भी हुआ, लेकिन लीडरशिप जो है बिहार के हाथ में आई और जयप्रकाश नारायण उसके आगे बढ़कर के एक तरह से उनके अगुआ बने। तो लोग कहने लगे कि बिहार शोज द वे. लेकिन दोस्तों, आज के दौर को अगर आप देखें, जो भारत के राष्ट्र राज्य डेमोक्रेसी सबके समक्ष जो चुनौतियां हैं, उसमें तो ऐसा अब लगने लगा है और लोग दबी जुबान से ही नहीं खुल के कहने लगे हैं कि South Indian states are leading the country, वो रास्ता दिखा रहे हैं मुल्क को। अब आप देखिए साउथ में जो तीन राज्य हैं, केवल मैं तीन राज्यों की चर्चा भी कर रहा हूं, Tamil Nadu, केरल और कर्नाटक। ये तीनों डेवलपमेंट का और राजनीति का एक बिल्कुल अलग मॉडल पेश कर रहे हैं। Tamil Nadu के लोग, Tamil Nadu के जो राजनेता हैं, Tamil Nadu की जो शासन व्यवस्था है, जो सरकार है, वो कहते हैं कि द्रविड़ मॉडल ऑफ गवर्नेंस वो एग्जीक्यूट कर रहे हैं। और इसके लिए वो Tamil Nadu की पूरी विरासत, ब्रिटिश काल के दौरान जो विरासत थी, उनके यहाँ तक कि उनकी जो उनकी जो रियासतें कुछ थीं, उनमें जो लोग उभर कर आए थे और जो आज़ादी की लड़ाई में मौजूद थे बाद के दिनों में, जो वैचारिक आंदोलन जो छिड़ा, द्रविड़ आंदोलन जिसको कहते हैं, उसको वो शुमार करते हैं उसमें। और वो ये कहते हैं कि हमारा ये मॉडल है। केरल के लोग जो हैं, केरल की जो शासन व्यवस्था है, जो केरल की सरकार है, वह भारत के संविधान के अनुसार ही चलती है, जैसे Tamil Nadu की सरकार चलती है। लेकिन वो अपने मॉडल को कहते हैं कि ये वामपंथी लोकतांत्रिक जो वहाँ का मोर्चा है, ये उसका अपना मॉडल है और ये विकास और जनता की जो आकांक्षा है उसके अनुरूप चलता है, उनका अपना मॉडल है। कर्नाटक में जो नई सरकार अभी आई है, मई महीने में, कुछ ही महीने हुए, ये जो कह रहे हैं कि भाई हम संवैधानिक लोकतंत्र को न केवल मजबूत करेंगे बल्कि लोक कल्याणकारी योजनाओं पर ज्यादा हम जोर देंगे। तो वेलफेयरिज्म पर, कल्याण कल्याणकारी योजनाओं पर इनका जोर है और इनका कहना है कि हम कोई जो पहले कर्नाटक में चल रहा था उत्तर भारत के तर्ज पर एक हिंदुत्व जो मॉडल है गवर्नेंस का, उससे एक तरह से उन्होंने अपने को अलग कर लिया है, बिल्कुल अलग कर लिया है। इस तरह अगर देखें आप तो कर्नाटक, Tamil Nadu और केरल, उनमें काफी एकरूपता सी है। तीनों में अलग-अलग पार्टियां रूल कर रही हैं। एक तरफ कर्नाटक में Congress पार्टी का रूल है, दूसरी तरफ Tamil Nadu में डीएमके का रूल है, केरल में CPIM का, CPIM led left democratic front का रूल है। लेकिन तीनों में एक बात कॉमन है कि ये हिंदुत्व जो मॉडल है गवर्नेंस का, सेंगोल मॉडल ऑफ गवर्नेंस कह सकते हैं, आजकल उसकी बड़ी चर्चा है। तो सेंगोल मॉडल ऑफ गवर्नेंस है, उसको ये सिरे से खारिज करने वाले प्रदेश हैं। जिस Tamil Nadu के सिंबल को वहां के चोल रा, चोल राजवंश का एक सिंबल उठाकर लाया गया, उसको Tamil Nadu सिरे से खारिज कर रहा है। तो इस तरह से एक सिमिलरिटी तीनों राज्यों में दिखाई देती है कि ये इस मॉडल को, सेंगोल मॉडल ऑफ गवर्नेंस को सिरे से खारिज करते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। दोस्तों, अगर आप देखें शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, सामाजिक न्याय के क्षेत्र में, तीनों पर इनका जोर है। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पर इनका जोर है। और मैं आपको दोस्तों एक बहुत दिलचस्प बात बताऊं कि आबादी के हिसाब से अगर आप साउथ को देखिए, केवल तीन स्टेट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ओवरऑल South India, तो उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यावन में, 1951 में आज़ादी के कुछ ही साल बाद उनकी जो आबादी थी समूचे भारत की आबादी में 26.2 परसेंट थी। लेकिन 2022 में जो जनगणना के एस्टीमेट आए हैं डिपार्टमेंट से, एस्टीमेट, उसमें उनकी आबादी हो गई है 19.8, यानी 20 के आसपास, 19.8 के आस के, के बराबर पूरे देश की आबादी में। लेकिन इसी दरमियान 1951 में जो उत्तर भारत के प्रमुख राज्य हैं, जिनमें यूपी, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश इत्यादि आती हैं, झारखंड और ये आते हैं, इनमें जो है 39.1 परसेंट आबादी रहती थी पूरे भारत की, ये उन्नीस सौ इक्यावन में। 2022 में इनकी जो आबादी हो गई 43.2 परसेंट। और इन राज्यों में कौन कौन है मैं फिर एक बार गिना दूं, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। तो इन स्टेट की जो पॉपुलेशन है वो देश में कॉन्स्टिट्यूट कर रही है thirty forty three point two percent. लेकिन GDP में अगर आप देखें इनका योगदान, तो साउथ का जो योगदान है GDP में वो तकरीबन थर्टी परसेंट के आसपास पहुँच गया है, थर्टी वन, थर्टी परसेंट। और पॉपुलेशन जो है उसके हिसाब से उनकी नाइनटीन पॉइंट एट परसेंट है, बल्कि मैं कहूँगा कि थर्टी परसेंट से भी कुछ ज्यादा है GDP में योगदान। और नॉर्थ का जो योगदान है वो इसके मुकाबले बेहद बेहद कम है। और दोस्तों इंडस्ट्रियल ग्रोथ, औद्योगिक विकास में सबसे ऊपर आज भी महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र के बाद अगर इंडस्ट्रियल ग्रोथ का हिसाब देखा जाए तो जो Tamil Nadu है वो सबसे आगे है, और जो साउथ के स्टेट्स हैं उनका जो योगदान है नॉर्थ के स्टेट्स के मुकाबले बहुत बहुत आगे है। अकेले Tamil Nadu जो है देश में सेकंड पोजीशन हासिल करता है और फास्ट, सबसे तेज जो चल, तेज जो आगे बढ़ने वाली इकॉनमी है इंडस्ट्रियल इकॉनमी, वो अव्वल उसमें Tamil Nadu है। तो आज ये हालत है। एसडीआई में, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में आज से नहीं लंबे समय से केरल नंबर वन चल रहा है और उसको कोई चुनौती अगर है तो सिर्फ साउथ इंडियन स्टेट से है या ऐसे ही स्टेट से है पूर्वोत्तर के जो बहुत छोटे स्टेट्स हैं और जहां डेवलपमेंट ठीक ठाक चल रहा है, जैसे मिजोरम उसमें एक माना जा सकता है, कुछ और स्टेट भी हैं, गोवा की भी स्थिति बेहतर है। लेकिन आमतौर पे जो BJP गवर्न्ड स्टेट्स हैं उनकी स्थिति बहुत खराब है। एक्सेप्शन एक गोवा कहा जा सकता है, केवल गोवा। लेकिन दूसरे जो बड़े प्रदेश हैं भारतीय जनता पार्टी द्वारा रूल्ड स्टेट्स, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे उत्तराखंड हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे जितने और स्टेट आप गिना लें जहां जहां उनकी सरकारें हैं या जो पहले थीं, वहां पर गवर्नेंस के मामले में, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के मामले में, प्रशासनिक सुधार के मामले में हर क्षेत्र में वो फिसड्डी। तो एक तरफ जिन तीन स्टेट्स का मैंने नाम लिया, केरल, Tamil Nadu और कर्नाटक, ये बिल्कुल एक नई दुनिया दिखा रहे हैं अपने देश को। और दूसरी तरफ जो हिंदुत्व, जो सेंगोल मॉडल ऑफ गवर्नेंस है, वो प्रशासनिक कामकाज में भी, आर्थिक प्रगति में भी, विकास की दौड़ में भी फिसड्डी हैं। और ये आंकड़े मेरे नहीं हैं, ये भारत सरकार के अपने आंकड़े हैं। आप उनकी जितनी जि-, जितने इंडिकेटर्स हैं सभी इंडिकेटर्स पर आप फिसड्डी उनको पाएंगे। यहां तक कि जम्मू कश्मीर, जिसको सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा कोसा जाता रहा है अलग-अलग केंद्र की सरकारों द्वारा, उसका भी जो अपना एचडीआई में जो उसका इंडि-, इंडिकेटर है वो बेहतर परफॉर्मेंस उसकी मानी जाएगी, खासकर हिंदी हार्टलैंड के बहुत सारे स्टेट्स के मुकाबले। और दोस्तों यही कारण है कि इन स्टेट्स के जो चीफ मिनिस्टर हैं, केरल के Pinarayi Vijayan हो या Tamil Nadu के MK Stalin हो, जिन दोनों स्टेट्स के पास, बल्कि कर्नाटक के Siddaramaiah साहब को भी मैं कहूंगा, हालांकि अभी वो बने हैं कुछ दिन पहले, और वो ऐसे किसी सामूहिक एक हिस्सेदारी उनकी इस तरह के कार्यक्रमों में नहीं रही है अभी तक, और अब होगी मुझे लगता है कि जैसे वायकम सत्याग्रह, चूंकि ये स्टेट्स आमतौर पे सामाजिक सुधार आंदोलनों के कारण इतिहास में, भारत के इतिहास में बहुत इनका नाम गौरव के साथ लिया जाता रहा है, इनका एक गौरवशाली अध्याय है। उसमें Tamil Nadu ने और केरल ने अभी हाल के दिनों में, दो महीने के आसपास की बात है, वायकम सत्याग्रह जो कोट्टयम के पास वायकम में हुआ था 1923 से 1924 के बीच में माना जाता है कि यह सत्याग्रह जो है अपने क्लाइमेक्स पर था, बहुत जबरदस्त मास मोबिलाइजेशन था। सत्याग्रह जो था बुनियादी तौर पे वहां के सामाजिक विकास को लेकर था, वहां समाज में जो बुराइयां थीं उनके निराकरण को लेकर था, खासकर जो घनघोर संकीर्ण ब्राह्मणवादी मूल्यों को थोपा गया था सदियों से समाज पर, उनको खत्म करने के लिए था, छुआछूत के निराकरण के लिए था, जातिवाद को खत्म करने के लिए था। और उस सत्याग्रह में, वायकम सत्याग्रह में महात्मा गांधी ने उसको इतना महत्वपूर्ण माना कि वो नॉर्थ से तत्काल जो है साउथ गए और उन्होंने उसमें हिस्सा लिया। वायकम सत्याग्रह में अनेक जो साउथ के बड़े बड़े नेता थे, बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स थे, बड़े बड़े वास्तविक संत थे, वास्तविक संत, आजकल संत के साथ वास्तविक लगाना बहुत जरूरी हो गया है, तो वो जो थे वो भी इसमें शामिल थे। और दोस्तों, भारत के जितने बड़े समाज सुधारक उस दौर में काम कर रहे थे अलग-अलग स्टेट्स में, सबने उसको अपनी सिंपैथी दी। उस सत्याग्रह को पेरियार साहब ने भी, जो Tamil Nadu के थे, उन्होंने भी उसमें हिस्सेदारी निभाई थी। और केरल के मुख्यमंत्री Pinarayi Vijayan के आमंत्रण पर पिछले दिनों Tamil Nadu के मुख्यमंत्री MK Stalin भी कोट्टयम के वायकम गए और दोनों मुख्यमंत्रियों ने उद्घाटन किया और वहां पर पेरियार के समक्ष माल्यार्पण, फूल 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 रखकर श्रद्धांजलि उनको अर्पित की। और भी जितने पार्टिसिपेंट्स थे उनके उनकी तस्वीरों पर या उनके चित्रों पर उन लोगों ने माल्यार्पण किया और श्रद्धांजलि दी, सलाम किया। तो ये जो कार्यक्रम है, इसी तरह के का, इसी तरह का कार्यक्रम Tamil Nadu में भी हो रहा है अभी हाल के दिनों में। और Tamil Nadu में MK Stalin ने वहां के जो बहुत ही मशहूर समाज सुधारक एक राजा, समाज सुधारक राजा, जस्टिस पार्टी की नींव रखने में जिनका योगदान माना जाता है, प्रेरित करने में लोगों को, नेताओं को, कार्यकर्ताओं को, जिनका पूरा नाम राजा पनागंती रामा राया निंगर, इनकी स्मृति में, इनकी याद में, इनके कामकाज पर एक तरह से एक तरह से उसको सैल्यूट करने के लिए एक भव्य समारोह आयोजित करने की योजना बन रही है और इसको लेकर पूरे Tamil Nadu में तरह तरह के कार्यक्रम होने शुरू हो गए हैं और बताया जाता है कि लाइक माइंडेड जो चीफ मिनिस्टर्स हैं, पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनको डीएमके चेन्नई में या दूसरे और इस और, और क्षेत्रों में प्रदेश के बुलाने का एक प्रयास कर रही है। तो देखा यह जा रहा है कि एक तरफ नेशनल लेवल पर अपोजिशन पार्टीज की यूनिटी दिखाई दे रही है। अभी बेंगलुरु में एक सम्मेलन होने जा रहा है जिसमें कि Congress की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है और दूसरी तरफ साउदर्न स्टेट्स हिंदुत्व गवर्नेंस का जो मॉडल है, सेंगोल मॉडल ऑफ गवर्नेंस जो है, उसके विरुद्ध एक सोशल जस्टिस का, सामाजिक न्याय का, संवैधानिक लोकतंत्र का, सेकुलरिज्म और डेमोक्रेसी का एक मॉडल पेश करने की कोशिश कर रहे हैं और उसको बहस में लाने का उनका प्रयास है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण कुछ डेवलपमेंट है। क्यों? तो इसलिए माना जा सकता है दोस्तों कि शायद शायद जो भारत का लोकतंत्र जिस बड़े संकट में आज घिरा हुआ है, जिन चुनौतियों से घिरा हुआ है, उसमें साउदर्न जो स्टेट्स हैं, साउथ के जो स्टेट्स हैं, पर्टिकुलरली केरल, कर्नाटक और Tamil Nadu, ये अलग-अलग विचारधाराओं की पार्टियों द्वारा शासित होने के बावजूद उनमें कुछ तो कॉमन है और जो कॉमन है उसके आधार पर वो गवर्नेंस का एक मॉडल पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। देखना यह है कि ये प्रयास कितना आगे बढ़ता है। और दोस्तों, ये महज संयोग नहीं है कि केरल के की, की जो सरकार है उसको भी वहां जो गवर्नर साहब हैं आरिफ मोहम्मद खान साहब, चुनाव से पहले भी और हाल बाद के दिनों में भी वो लगातार डिस्टर्ब करने की कोशिश करते रहे हैं। वो अपने से नहीं, केंद्र के इशारे पर। सच्चाई ये है। और ठीक उसी तरह से Tamil Nadu की जो मौजूदा सरकार है उसको डिस्टर्ब करने की समूची कोशिश, जितनी शक्ति हो सकती है केंद्र की, वो सब लगी हुई है। और गवर्नर आर एन रवि कभी राज्य का नाम बदलने की कोशिश करते हैं। सोचिए, Tamil Nadu से बाहर का गया हुआ एक गवर्नर जो उस राज्य से जिसके निजी रिश्ते नहीं है, जिसका इमोशनल अटैचमेंट भी नहीं है, जो वहां के नागरिक भी नहीं है, और वो Tamil Nadu में गवर्नर के रूप में पदस्थापित होते हैं और तमिलियंस को कहते हैं कि तुम अपना नाम बदल लो अपने स्टेट का। इसका विरोध न केवल Tamil Nadu की शासक, जो शासक पार्टी है वो करती है, डीएमके, अन्ना द्रमुक भी करती है, Congress भी करती है, CPM भी करती है Tamil Nadu की, और, और तो और BJP भी Tamil Nadu की करती है। और यही नहीं, अभी हाल के दिनों में उन्होंने वहां के एक मिनिस्टर सेंथिल बालाजी को, उनको उन्होंने डिसमिस कर दिया विदाउट कंसल्टिंग चीफ मिनिस्टर। उस मामले में भी काफी हो हल्ला हुआ, काफी हंगामा हुआ, उनको अपना स्टैंड बदलना पड़ा, उनको अपना आदेश स्थगित करना पड़ा। इसकी आलोचना स्वयं BJP ने भी की Tamil Nadu में, सारी पार्टियों ने की। तो ये जो डिस्टर्ब करने की कोशिश है, दरअसल ये जो गवर्नेंस का मॉडल जो एक नया पेश करने का प्रयास कर रही है Tamil Nadu की सरकार या केरल की सरकार, और आप भविष्य में कर्नाटक की भी सरकार जरूर दिखाएगी, मुझे लगता है कि उसको उस उनके रास्ते को एक तरह से डाइवर्ट करने का प्रयास केंद्र की तरफ से गवर्नरों के जरिए किया जा रहा है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने, डॉक्टर बी आर अंबेडकर भारत के संविधान के ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन, उन्होंने जो South India और North India के बीच जो एक वैचारिक, सांस्कृतिक और बौद्धिक जो गैप है, जो बहुत सारे इश्यूज पर दोनों को अलग-अलग करता है और दोनों की एकजुटता क्यों जरूरी है, इसको इस पर टिप्पणी करते हुए एक बात कही थी। उस टिप्पणी के साथ मैं आज के अपने कार्यक्रम का समापन करूंगा। तो आप अंबेडकर साहब को सुनिए, साउथ और नॉर्थ के बारे में उनकी उस वक्त क्या धारणा थी। 1955 में छपी थी किताब, याद रखिएगा, अंबेडकर साहब की। उस किताब का नाम था थॉट्स ऑन लिंग्विस्टिक स्टेट्स। उसमें उनका एक कोट है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। There is a vast difference between the north and the south. The north is conservative, the south is progressive. The south is progressive, the north is superstitious, the south is rational, the south is educationally forward, the north is educationally backward. ये बात डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अपनी बहुत महत्वपूर्ण किताब थॉट्स ऑन लिंग्विस्टिक स्टेट्स में कही थी, जो 1955 में प्रकाशित हुई। जो हिंदी क्षेत्र है, हिंदी भाषी क्षेत्र है, खासकर उन इलाकों में संवैधानिक जो मूल्य हमारे हैं उनकी जगह पर सेंगोलवादी मूल्यों को स्थापित करने की कोशिश की जा रही है। उससे एक गंभीर चुनौती संविधान के समक्ष है और हमारे लोकतंत्र के समक्ष है। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि जो नॉर्थ के लोग हैं और जो नॉर्थ हिंदी भाषी क्षेत्र के जो स्टेट्स कुछ बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, समूची जनता और इन, इन स्टेट्स को, साउथ के जो महत्वपूर्ण स्टेट्स हैं, खासकर केरल, कर्नाटक और Tamil Nadu, इन स्टेट्स में जो सामाजिक विकास के लिए, आर्थिक तरक्की के लिए, संवैधानिक लोकतंत्र के लिए जो कुछ अच्छा किया जा रहा है, उससे सीखने और समझने की जरूरत है। तो दोस्तों, इन्हीं शब्दों के साथ आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।